Hello everyone, no confusion series के चौथे लेसन में आप सभी का स्वागत है। इस लेसन में हम समझने का प्रयास करेंगे राजतंत्र, लोकतंत्र और गणतंत्र के बारे में। जो भी कंफ्यूजन होगा सारे को मैं दूर करने का प्रयास करूंगा। तो आगे बढ़ते हैं, उससे पहले क्वेश्चन को आप अटेम्प्ट कीजिएगा। निम्नलिखित में से किस देश में प्रत्यक्ष लोकतंत्र है? भारत, ब्रिटेन, स्विट्जरलैंड या अमेरिका। वीडियो के लास्ट में आपको आंसर बता दिया जाएगा। चलिए पहले राजतंत्र की बात करते हैं। जैसा कि नाम है राज प्लस तंत्र, मतलब एक ऐसा तंत्र, एक ऐसा सिस्टम जो राजा के द्वारा चलाया जाता है। मतलब किसी देश का या किसी क्षेत्र का जब शासन प्रशासन जो होता है राजा के द्वारा चलाया जाता है, और राजा जो होता है जनता द्वारा चुना हुआ नहीं होता बल्कि खानदानी होता है। अगर मान लेते कि हम राजा हैं तो बाद में हमारा बेटा राजा बनेगा, उसके बाद उसका बेटा राजा बनेगा, उसके बाद उसका बेटा राजा बनेगा, उसके बाद उसका बेटा राजा बनता रहेगा। भले उसमें योग्यता हो या ना हो वही राजा बनते चलेगा। या तो ऐसा भी हो सकता है कि मान लेते किसी क्षेत्र को कोई जीत लेता है तो वहाँ के राजा बन जाएगा। तो प्राचीन समय में मैक्सिमम देश थे, अधिकतर देश इस तरह के शासन प्रशासन वहाँ पर चलता था। बात समझ में आ रहा? तो राजतंत्र का सिंपल मीनिंग क्या हो गया कि जब किसी क्षेत्र या राज्य या देश का शासन प्रशासन किसी राजा के द्वारा चलाया जाएगा उसी को बोलते हैं राजतंत्र। और पहले के समय में, प्राचीन समय में राजा के पास बहुत ही असीम शक्ति होता था। राजा बोलता था कि हम भगवान भगवान का प्रतिनिधि हैं, और बोलता था कि मेरे शब्द ही मेरा कानून है। मतलब वो जो बोल दिया वही क्या बन गया, कानून बन गया। मतलब राजा के पास बहुत ही असंख्य सीमित था, असंख्य शक्ति था, असीमित शक्ति था। लेकिन वर्तमान समय क्या है, कई देश में आपको राजतंत्र देखने को मिलेगा, लेकिन क्या है कि वहाँ राजा को शक्ति को बहुत ही सीमित कर दिया गया है। जैसे आगे मैं इंग्लैंड इंग्लैंड के बारे में बताऊंगा। फिलहाल समझिए क्या है कि मैक्सिमम देश में क्या आज के समय में राजतंत्र समाप्त हो चुका है। कुछ देश जैसे पश्चिमी एशिया की बात करते हैं, जैसे सऊदी अरेबिया का नाम सुने होंगे, है ना, तो उस सब देश में क्या है कि आपको राजतंत्र है। और इंग्लैंड में भी राजतंत्र है, लेकिन इंग्लैंड में अलग तरह का राजतंत्र है। लेकिन मैक्सिमम जगह पर क्या है कि राजतंत्र आज के डेट में क्या हो गया, समाप्त हो गया। चलिए इस समझ में आ गया राजतंत्र क्या होता है। अब देखिए यहाँ पर समझते हैं। देखिए इंग्लैंड की बात करते हैं तो देखिए क्या है, इंग्लैंड में भी राजतंत्र है। तो इंग्लैंड में राजतंत्र किस तरीका क्या है कि देखिए इंग्लैंड के जो राजा होगा ना वो क्या होगा, खानदानी चुना जाएगा। मतलब क्या है कि जैसे यहाँ महारानी एलिजाबेथ की बात करते हैं तो वहाँ पर महिला क्या होती है, राज का हेड होती है। तो ये एलिजाबेथ देखिए यहाँ पर दिखाई दे रहा है, दे रही है। तो ये क्या है, राज का हेड है। मतलब इसके बाद इनका कोई खानदान में ही कोई बनेगा, दूसरा कोई नहीं बनेगा। इनका पहले भी इनका खानदान कहीं था, तो राज का हेड तो यही रहेगा। लेकिन क्या होता है कि इनको शासन प्रशासन जो चलाने की जिम्मेवारी है ना, इनके नाम से किया जाता है। लेकिन क्या होता है कि असली काम करने वाला यहाँ प्रधानमंत्री होता है और उसका चुनाव होता है। तो मतलब हम क्या देख रहे हैं कि देखिए जहाँ चुनाव होगा समझिए वहाँ पर क्या होगा, लोकतंत्र होगा। मतलब हम ये देख रहे हैं कि लोकतंत्र के अंदर भी राजतंत्र हो सकता है। तो क्या हो गया कि राज का जब हेड क्या हो जाएगा, राजा हो जाएगा, तो उसे क्या बोलेंगे, राजतंत्र बोलेंगे। और यह संविधान द्वारा जब बना दिया गया है कि संविधान के तहत यह बनाया गया है कि राज का हेड कौन होगा, राजा होगा, जबकि प्रधानमंत्री का चुनाव होगा अलग तरीके से। समझ में आ रहा है? इसी को बोलते हैं संवैधानिक राजतंत्र। इसको और आगे आपको समझ में क्लियर आ जाएगा जैसे जैसे वीडियो और आगे बढ़े तो बढ़ेगा तो समझ में आ गया। आगे बढ़ते हैं तो ये क्या हो गया, संवैधानिक राजतंत्र की बात करते हैं। मतलब इनके पास सीमित शक्ति है। जैसे समझिए इनका पोजिशन क्या है, जैसे हमारे घर में क्या होता है, घर में हमारे क्या होता है कि जो हमारे घर में दादाजी होते हैं ना, तो दादाजी क्या होते हैं, नाम मात्र घर है, क्या होते हैं, हेड होते हैं, है ना, कि घर के मालिक वही है। लेकिन असली काम वो पापा करते हैं। बस उनको समधि मिलन के समय बुलाया जाता है और जहाँ पूजा पाठ होता ना है वहाँ पर बुलाया जाता है मेन करने के लिए। पूरा घर में बनता था पहला बार उनको खिलाने के लिए बुलाया जाता है। बाकी क्या होता है कि सब आपका काम पापा करते हैं। बस सिंपल समझिए कि इंग्लैंड में भी इस तरह के आपको राजतंत्र आपको देखने को मिलेगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अब लोकतंत्र की बात करते हैं। नाम से स्पष्ट है लोकतंत्र ऐसा तंत्र या सिस्टम जो जनता द्वारा चलाया जाता है। मतलब जब किसी देश या किसी राज्य या किसी क्षेत्र का शासन प्रशासन वहाँ के जनता द्वारा चलाया जाता है, वहाँ के जनता ही डिसाइड करता है कि उनके ऊपर कौन शासन करेगा, उसी को बोलते हैं लोकतंत्र। मतलब जनता अपने में से वो क्या करेगा, चुन लेगा, वोटिंग के माध्यम से या जैसे भी हो एक चुन लेगा, उसी को बोलते हैं लोकतंत्र। अब चलिए लोकतंत्र क्या होता है, दो प्रकार के होता है। एक लोकतंत्र को बोलते हैं प्रत्यक्ष लोकतंत्र, एक को बोलते हैं अप्रत्यक्ष लोकतंत्र। देखिए जब क्या है कि जनता सभी डिसीजन खुद लेगा, वोटिंग दे करके या बोल सकते हैं चुनाव कर करके, मतलब डायरेक्ट शामिल होगा प्रत्येक निर्णय लेने में, तो उसे बोलते हैं प्रत्यक्ष लोकतंत्र। लेकिन जनता प्रत्येक निर्णय लेने में स्वयं शामिल नहीं होगा, बल्कि क्या करेगा, एक ना अपना एक, एक अपना प्रतिनिधि चुन देगा। इसको फिर समझाते हैं, देखिए क्या बोले। प्रत्यक्ष लोकतंत्र का मतलब होता है कि छोटा मोटा कोई भी देश में डिसीजन लेना ना तो वहाँ जनता ही शामिल होगा। जैसे इंडिया में क्या है, अनुच्छेद तीन सौ सत्तर हटाया गया, तो हमारे यहाँ क्या है, जनता थोड़ी ना शामिल हुआ है, जनता किसी को चुन के भेज दिया है और वो अपना हटाया कि क्या करा वो समझा। लेकिन प्रत्यक्ष लोकतंत्र में क्या होता है कि अगर अनुच्छेद तीन सौ सत्तर हटाना है तो वहाँ का जनता वोटिंग करता है कि हटाना है कि नहीं हटाना है ना। तो भारत देश में प्रत्यक्ष लोकतंत्र संभव नहीं हो पाएगा, क्योंकि देखिए क्या भारत का आकार बहुत बड़ा है, बहुत सारा विविधता है, जनता अशिक्षित है, तो अपने वोट के महत्व तो समझेगा नहीं। तो ये कहाँ पर संभव है जब छोटा मोटा देश हो, है ना, पढ़ा लिखा देश हो। जैसे यूरोप की कंट्री की बात करते हैं तो यूरोप के कंट्री में स्विट्जरलैंड का आप नाम सुनोगे, स्विट्जरलैंड का, तो स्विट्जरलैंड स्विट्जरलैंड में क्या है, प्रत्यक्ष लोकतंत्र है। वहाँ कोई भी निर्णय लेना है ना तो वहाँ जनता वोटिंग करती है, जनता डायरेक्ट रूप से क्या करती है, पार्टिसिपेट करती है, इसी को बोलते हैं प्रत्यक्ष लोकतंत्र। लेकिन यहाँ पर अप्रत्यक्ष लोकतंत्र में क्या होता है कि जनता डायरेक्ट हर एक चीज़ में पार्टिसिपेट नहीं करेगी, बल्कि जनता अपना एक प्रतिनिधि को चुन लेगा। जैसे सिंपल सी बात करते हैं कि आपके क्षेत्र में कोई सांसद हो गया, कोई विधायक हो गया, उसको जनता चुन दिया है और चुन के उसको विधानमंडल में भेज दिया है और संसद में भेज दिया है, और आपके बिहाफ पर क्या करता है वो लोग निर्णय लेता है, तो उसको बोलते हैं अप्रत्यक्ष लोकतंत्र। मतलब क्या है कि हम एक बार चुनाव करके भेज दिए और वो हमारे बिहाफ पर निर्णय लेते रहेगा, उसी को बोलते हैं अप्रत्यक्ष लोकतंत्र। और चूंकि क्या है कि हम अपना प्रतिनिधि को इसमें चुनते हैं, इसलिए इसको बोलते हैं प्रतिनिधि लोकतंत्र। मतलब यह हो गया कि अप्रत्यक्ष लोकतंत्र में क्या होता है कि जनता अपने प्रतिनिधि के माध्यम से क्या करती है, शासन करवाती है। इसीलिए लोकतंत्र को बोला जाता है कि लोकतंत्र जनता का, जनता द्वारा जनता के लिए शासन है। मतलब लोकतंत्र का मतलब क्या हो गया, ये अब्राहम लिंकन का कोट है, क्वेश्चन पूछ भी सकता है कि किसका कोट है, लोकतंत्र जनता का, जनता द्वारा जनता के लिए शासन। मतलब क्या कि लोकतंत्र क्या है, जनता का ही तो शासन है, जनता ही तो यहाँ पर जो भी काम कर रहा कर रही है। और जनत जनता का, जनता द्वारा, चूंकि जनता द्वारा ही चुना जा रहा है प्रतिनिधि को, और जनता के लिए मतलब क्या है कि जनता के लिए ही काम करेगा, जो भी चुन के भेजेगा वो आपके लिए ही क्या करेगी, काम करेगी। तो ये आपका ये हो गया। तो हम जब लोकतंत्र की बात करते हैं तो समानता में यही मान के चलते हैं कि हम इसी लोकतंत्र की बात कर रहे हैं, मतलब प्रतिनिधि लोकतंत्र या प्रत्यक्ष लोकतंत्र की ही बात करते हैं। आपको बात समझ में आ गया? चलिए अब आगे समझने का प्रयास करते हैं। अब अगला टर्म क्या है, गणतंत्र। और एक और चीज समझ लीजिए, मैक्सिमम देश में क्या है आज के समय में लोकतंत्र दिखाई देगा। जैसे भारत की बात करते हैं, पाकिस्तान की बात करते हैं, पूरा यूरोपीय कंट्री की बात करते हैं, अमेरिका की बात करते हैं, तो मैक्सिमम देश में क्या है, लोकतंत्र आपको देखने को मिलेगा। ठीक है, चलिए अब यहाँ पर आते हैं गणतंत्र। देखिए गणतंत्र का सिंपल मीनिंग क्या होता है कि जिससे राज का जो हेड होगा ना, जैसे भारत का हेड कौन होगा, भारत का प्रधान कौन होगा, तो हमारे यहाँ भारत का प्रधान कौन होता है, राष्ट्रपति होता है। कौन होता है, राष्ट्रपति। प्रधानमंत्री मेन मेन हेड नहीं होता। हमारे यहाँ राज्य का हेड कौन होता है, राज्य या राष्ट्र जो बोलेंगे, भारत का हेड कौन होता है, राष्ट्रपति होता है। लेकिन यहाँ पर हम क्या देख रहे हैं कि हमारे यहाँ राष्ट्रपति का चुनाव होता है। क्या होता है, चुनाव होता है। जबकि इंग्लैंड में हमने क्या देखा था कि इंग्लैंड में क्या होता है, वहाँ का जो हेड होता है राज्य का, इसको महारानी बोलते हैं, उसका चुनाव नहीं होता है। हमारे यहाँ चुनाव होता है। तो देखिए जिस देश का हेड चुना हुआ व्यक्ति होगा ना, उसको बोलते हैं गणतंत्र। क्या बोलते हैं, गणतंत्र। और जब चुना हुआ व्यक्ति हेड नहीं रहेगा, वहां पर राजा महाराजा का शासन चलेगा, उसको क्या बोलते हैं, राजतंत्र बोलते हैं। बात समझ आ गया? तो यहाँ पर हम दोस्त ये बोल रहे हैं कि गणतंत्र का सिंपल मीनिंग ये हो गया कि जब किसी देश का हेड वहाँ का चुना हुआ व्यक्ति होता है तो उसे गणतंत्र बोलते हैं। जैसे हमारे देश की बात करते हैं, हमारे देश में क्या है, राज का हेड कौन होता है, राष्ट्रपति होता है, मतलब देश का हेड, और ये चुना हुआ होता है, चुनाव इसका होता है, इसलिए हमारे यहाँ क्या हो गया, गणतंत्र हो गया। ठीक है, बात समझ आ गई। अब समझिए क्या होता है गणतंत्र। लोकतंत्र के बात बोले तो लोकतंत्र के अंदर, अंदर में राजतंत्र भी हो सकता है और राजतंत्र भी हो सकता है और प्लस क्या होता है, गणतंत्र भी हो सकता है। अब समझिएगा, जिस देश में गणतंत्र होगा मतलब क्या होता है, चुनाव होता है तो लोकतंत्र होगा ही होगा, लेकिन राजतंत्र में भी लोकतंत्र हो सकता है। इसको समझने का प्रयास करते हैं यहाँ पर फिर से। यहाँ पर देखिए, जैसे यहाँ पर पहले एक, एक और टर्म को समझ लेते हैं। देखिए गणतंत्र आपको समझ में आया ना कि राज का हेड क्या होगा, चुना हुआ व्यक्ति होगा। एक और चीज समझते हैं, देखिए हमारे देश को बोला जाता है लोकतांत्रिक गणतंत्र, भारत को बोला जाता है लोकतांत्रिक गणतंत्र। इसका मतलब क्या हुआ, देखिए एक तो क्या है कि हमारे यहाँ लोकतंत्र होता है क्योंकि जनता वोट में पार्टिसिपेट करता है, और गणतंत्र का मतलब क्या हो गया कि हम राज का जो हेड का चुनाव करते हैं वो जनता ही चूज करती है, लेकिन हमारा प्रतिनिधि वहां पर वोटिंग करता है, है ना। तो क्या हो गया, गणतंत्र हमारे यहाँ हो गया। लेकिन अब क्या देख रहे हैं, लोकतांत्रिक गणतंत्र मतलब क्या है कि हमारे यहाँ क्या होता है, प्रतिनिधि क्या होता है, शासन चलाता है। जैसे यहाँ पर राष्ट्रपति बन गया ना, तो राष्ट्रपति हमारे यहाँ नाम मात्र का हेड होता है। जैसे इंग्लैंड में कैसे महारानी नाम मात्र का हेड, हेड होती है, उस तरह से हमारे यहाँ राष्ट्रपति क्या होता है, नाम मात्र का हेड होता है, लेकिन वास्तविक शक्ति कौन इस्तेमाल करता है, प्रधानमंत्री करता है। और प्रधानमंत्री क्या होता है, सांसदों द्वारा चुना जाता है, और सांसद का चुनाव कौन करते हैं, हम लोग करते हैं। मतलब जनता क्या कर रहा है, लोकतंत्र, मतलब वोट दे रहा है तो लोकतंत्र हो गया, और और राज्य का हेड कौन है? राष्ट्रपति। तो हमारे यहाँ क्या हो गया? लोकतांत्रिक गणतंत्र हो गया। अब समझने का प्रयास करते हैं लोकतांत्रिक राजतंत्र या संवैधानिक राजतंत्र। देखिए क्या हुआ, इंग्लैंड में फंक्शन क्या है कि देखिए इंग्लैंड में प्रधानमंत्री का तो चुनाव होता है, जैसे हमारे यहाँ किस तरह से यहाँ पर प्रधानमंत्री का चुनाव हुआ ना, उसी तरह से यहाँ पर क्या होता है कि इंग्लैंड में भी प्रधानमंत्री का दोस्त क्या होता है, चुनाव होता है यहाँ पर, ठीक है ना। लेकिन यहाँ पर क्या है कि हमारे यहाँ राष्ट्रपति का चुनाव हो रहा था, लेकिन यहाँ पर क्या राष्ट्रपति का चुनाव नहीं हो रहा है। यहाँ पर क्या हो रहा है, राष्ट्रपति खानदानी है, संविधान में लिख दिया गया है कि राष्ट्रपति यहाँ पर राज्य का जो हेड रहेगा महारानी, वो खानदानी चलते रहेगा, उसी के खानदान का बनते रहेगा। तो चूंकि संविधान द्वारा लिख दिया गया है इसीलिए बोलते हैं संवैधानिक राजतंत्र, ठीक ना। आज चूंकि क्या है कि लोकतंत्र भी यहाँ पर है, इसीलिए इसको क्या बोलते हैं, लोकतांत्रिक राजतंत्र। जबकि हमारे यहाँ क्या हो गया, लोकतांत्रिक गणतंत्र है, हमारे यहाँ राजतंत्र नहीं है, ठीक है, समझ में आ गया। चलिए अब अगला हम क्वेश्चन जो पूछे थे उसका आंसर देख लेते हैं। निम्नलिखित में से किस देश में प्रत्यक्ष लोकतंत्र है? तो हमने क्या बताया कि स्विट्जरलैंड में क्या है, प्रत्यक्ष लोकतंत्र है, मतलब वहाँ छोटा मोटा जो भी निर्णय लेना है ना वहाँ जनता ही पार्टिसिपेट करेगी। लेकिन हमारे यहाँ तो इस तरह से होता नहीं है। हमारे यहाँ क्या देखेगा, अनुच्छेद तीन सौ सत्तर जब जम्मू कश्मीर से हटाया गया या सी सी ए के लिए कानून बनाया गया, तो हमारे यहाँ क्या होता है, जनता थोड़ी ना कानून बनाया, जनता जिसको चुन के भेज दिया संसद में, वो जाके अपना कानून बना रहे हैं। तो हमारे यहाँ अप्रत्यक्ष लोकतंत्र है, इसी को बोलते हैं प्रतिनिधि लोकतंत्र। जबकि यहाँ पर क्या हो गया आपका, प्रत्यक्ष लोकतंत्र हो गया स्विट्जरलैंड में, ठीक है। चलिए उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आया होगा। Have a nice day, thank you.